मैं मेरा नाम किशोर कुमार नट है। मैं उदयपुर डिस्ट्रिक्ट से हूँ और यहाँ पर मैं जयपुर शहीद स्मारक पर आया हूँ। बाईस दिनों से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं हम यहाँ और इसके बीच में एक निदेशालय से एक प्रेस नोट जारी होता है चौदह को। उसमें निदेशालय द्वारा जिला परिषद से सूचना मांगी गई है। उसमें यह बताया गया है कि जिनके नियुक्ति आदेश 30 नवंबर 2023 से पहले जारी हो गए थे, उनकी सूची मांगकर उन्होंने जिला परिषद को स्पष्ट किया है कि आप हमें उनकी डाटा फॉरवर्ड करो और इनका हम कार्यग्रहण के लिए ये करेंगे। तो इससे अब हमको ये डर सता रहा है कि शायद अगर निदेशालय जो कार्यग्रहण से वंचित रह गए हैं, उनका डाटा निदेशालय मंगवा कर और उनको कार्यग्रहण करवाता है तो हमारे साथ अन्याय होगा।
देखो, शिक्षा मंत्री जी तो शिक्षा मंत्री जी है ना वो वो मंत्री बन गए हैं। वो क्या है कि जैसे ही मंत्री बने तो उनके ना तो वो आवास में मिलते हैं ना वो उनके घर पे मिलते हैं। हम युवा हैं, हमारी सरकार सुनने को तैयार नहीं है। हम मंत्री जी से मिलने जाते हैं या सीएम सर से मिलने जाते हैं तो हमें मिलने के लिए पहले बोलते थे कि आप खड़े हो जाओ लाइन में, क्योंकि आज तो हम सरकार चुन के भेज दी तो कौन सुनता है, कोई सुनता है क्या भाई? सरकार के नाम में सर लगा हुआ है, इसका मतलब वो बड़े हैं, तो कहाँ मिलते हैं वो छोटे लोगों से, युवाओं से। तो मेरा मानना ये है कि भाई हमारी जो ये सरकार बनी है भाजपा सरकार की, हमारा भी योगदान रहा है उसमें कहीं ना कहीं, और आगे जो सरकार बनने जा रही है उसमें भी हमारा युवाओं का सबसे बड़ा योगदान रहता है राजस्थान में। ऐसा नहीं करो कि भाई युवाओं के इस दर्द को समझो, कहीं सरकार में कोई फेरबदल आए, कुछ कोई युवा कोई फैसला ऐसा ले ले कि भाई कोई दिक्कत खड़ी हो, इसलिए आपसे निवेदन है सरकार से, राजस्थान सरकार से कि इन युवाओं की बातों को सुने, समझे, और हमारी जो कल सॉरी 19 फरवरी को जो हमारी सुनवाई है उसमें सेलेक्टेड बच्चों को उनके स्कूल तक पहुंचाओ। ये सरकार का काम है। अगर हमारे हाथ में होता, युवाओं के हाथ में होता तो हम तो कर, कब का कर लेते। हमारे हाथ से बाहर है जो चीज़, हम तभी तो आपके यहाँ यहाँ पे बैठे हैं। हमारे चीज़ों, हमारे जो चीज़ें हैं, जो चीज़ें हमको नियुक्ति जो मिली है उसके लिए हम यहाँ पे बार-बार यही कह रहे हैं कि भाई सरकार हमारी बात सुने, हमें आगे भेजे, सेलेक्ट हो गए, वहाँ हमारे स्कूल तक पहुँचाए। ये चीज़ें हमारे परिक्षेत्र से बाहर हैं जो कि सरकार के अंडर में आ रही हैं, तो न्यायपालिका के अंडर में आ रही हैं, तो न्यायपालिका को और सरकार को इन चीज़ों पे ध्यान देके इन एक महीने से जो धरने पे युवा बैठे हैं उनकी बात सुन के उन्हें स्कूल में भेजो। 19 तारीख को जो फरवरी में सुनवाई है, आचार संहिता लगने जा रही है, उससे पहले इन बच्चों को लोकसभा चुनाव में अपनी भूमिका निभाने के लिए इनके स्कूल में पहुंचाओ। एक तरफ सरकार कहती है कि भाई टीचरों की कमी है और एक तरफ यहाँ पे टीचर बैठे हैं। देखो टीचरों की कमी होने के बावजूद भी 4000 शिक्षक यहाँ कह रहे हैं चिल्ला चिल्ला के कि हमें स्कूल में भेजो। एक तरफ सरकार कहती है कि शिक्षक नहीं है, एक तरफ शिक्षक बैठे हैं। ये कैसी विडंबना है, सोचने वाली बात है कि शिक्षकों के होने के बावजूद भी सरकार ये सोच के नहीं रह जाती अरे शिक्षक नहीं है, अरे हम कह रहे हैं ना हमें शिक्षक, हमें लगाओ ना काम पे, हम पढ़ाएंगे ना बच्चों को, आप क्यों टेंशन लेते हो इस चीज़ की। जब हम चयनित हो गए यहाँ आ गए तो हम जाएंगे ना अपने स्कूलों में। इसलिए जो स्कूल प्रभावित हो रहे हैं हमारे बच्चों के, जहाँ पे हम सेलेक्ट होके पहुँच गए हैं, जो बच्चे प्रभावित हो रहे हैं उन तक हमें पहुंचाओ। ये सरकार का काम है, सीएम सर का काम है, न्यायपालिका का काम है, हमें क्यों परेशान कर रहे हो? हमारे बात की बस की बात होती तो हम तो कल से ही स्कूल ज्वाइन कर लेते, क्यों यहाँ पे बैठने के लिए मजबूर हो रहे हैं? तो हमारा निवेदन है 19 फरवरी को होने वाली सुनवाई में REET LEVEL 1 अध्यापक तृतीय भर्ती 2022 की सुनवाई अच्छी पैरवी करवा के की जाए और हमारा पदस्थापन करवाया जाए और नियुक्ति दी जाए।
मैं सभी यहाँ पे आज 22 दिन से धरने पर बैठे हैं। सभी साथियों से सरकार से ये अपील है कि हमारी यथास्थिति जल्द से जल्द हटवाए और हमारा जल्द से जल्द काम करवाए। 19 तारीख को हमारी जो कोर्ट में पैरवी है उसके लिए एजी और डबल एजी की नियुक्ति करके उनको कोर्ट में हमारे लिए भेजे ताकि 19 तारीख को हमारी यथास्थिति हट जाए, जिससे सभी बच्चों का काम हो सके। जो वेटिंग वाले, प्रोविजनल वाले, उनका भी काम हो जाए, क्योंकि जब तक यथास्थिति नहीं हटेगी तब तक कुछ भी काम नहीं होगा। तो सरकार से हमारी यही अपील है, उनसे यही हाथ जोड़ के निवेदन है कि हमारे कैसा भी करके मामला संज्ञान में ले और एजी डबल एजी की नियुक्ति करके कोर्ट में कोर्ट में एजी डबल एजी को भेज के हमारे 19 तारीख को काम करवाए ताकि यथास्थिति बहाल हो सके और हमारा काम सुचारू रूप से चल सके।
बाईस दिन से हमारा यहाँ प्रदर्शन चल रहा है, लेकिन सरकार हमारी नहीं सुन रही है। इक्कीस हज़ार पदों पे जो भर्ती निकली थी उसको पंद्रह हज़ार तो लोगों को ज्वाइनिंग दे दी, छः हज़ार बच रहे हैं, वो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, भटक रहे हैं। हम यहाँ शिक्षा मंत्री, हर हर किसी मंत्री, मुख्यमंत्री, बोर्ड, हर जगह जाते हैं, लेकिन कोई कोई भी मतलब ठोस आश्वासन नहीं मिल रहा है। बस यही बोलते हैं कि हम आपका काम करवाएँगे। हमें हमारे आगे की तारीख उन्नीस है, जो परसों है, अभी हम उसका भी कुछ पता नहीं है कि हमारे उस दिन काम हो ही जाएगा। मैं तो मुख्यमंत्री जो मुख्यमंत्री महोदय हमारे भजन लाल जी, उनसे बोलना चाहूँगी सर हमारा काम करवाए, हम आपके हाथ जोड़ते हैं, इससे अगर सफर नहीं हो रही तो पैर पड़ जाएँगे, लेकिन हमारा काम करवा दो सर कैसे भी।
सर हम REET LEVEL 1 के स्टूडेंट्स हैं और पाँच महीने पहले हमारे साथियों की ज्वाइनिंग हो चुकी है और हम मतलब चार हज़ार के समथिंग नॉन ज्वाइनर हैं जिनको स्कूल वगैरह सब अलॉट हो चुके हैं, लेकिन अभी तक हमारी ज्वाइनिंग नहीं हुई है। पहले आचार संहिता की वजह से, उसके बाद कोर्ट का स्टे आ गया इसकी वजह से, अब दोबारा आचार संहिता आने वाली है तो हम चाहते हैं कि उससे पहले सरकार हमारी ज्वाइनिंग करवा दे।
सर हमें बाईस दिन हो गए हैं लगातार धरने पर बैठे हैं। हमारी सरकार है वो कोई भी बात नहीं सुन रही है और हम चाहते हैं कि 19 तारीख को हमारी सुनवाई है और हमें अभी पता नहीं है कि हमारी सुनवाई 19 तारीख को होगी या नहीं होगी। तो हम सरकार से अ, मांग कर रहे हैं कि हमें हमारी एजी से पैरवी करवा के हमें जल्द से जल्द इस यथास्थिति से राहत दिलवाएँ और हमारा काम हो जाएगा, हम स्कूलों में पहुँच जाएँगे। हम देखिए इस खुले आसमान के नीचे इतनी धूप है, दिन में धूप होती है, रात को ठंड होती है, इतना सभी का मतलब स्वास्थ्य भी ऐसे अ, हो रखा है, बीमार हो रहे हैं बच्चे, तो बहुत सारी परेशानियों का ऐसी परिस्थितियों का सामना करना पड़ रहा है। तो हम सरकार से यही मांग कर रहे हैं कि हमारी जल्दी से जल्दी एजी से पैरवी करवा के और इस यथास्थिति को बहाल करवाएँ ताकि जो चयनित शिक्षक है उनको नियुक्ति मिल सके।
सर हमारी मांग यही है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड और राजस्थान सरकार से कि जो चयनित हो चुके हैं उनको नियुक्ति मिले और रिक्त पदों पर परिणाम जारी हो और प्रतीक्षा सूची जारी हो।